गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं नेहा मेरे new channel the miracle astro 24 में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ और वो नया टॉपिक है कैसे अपने ग्रहों के माध्यम से अपने ससुराल की दिशा पता की जा सकती है। जो अनमैरिड लड़कियाँ, अविवाहित लड़के लड़कियाँ हैं, उन लोग में बहुत उत्सुकता होती है कि उन्हें वो पता कर सके कि उनके होने वाले ससुराल की दिशा कहाँ पर है। तो आइए जानते हैं कि हम कैसे अपने कुंडली के माध्यम से अपने ससुराल की, अपने होने वाले ससुराल की दिशा प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कुंडली में जीवन साथी का मुख्य भाव होता है सप्तम भाव। इस भाव की प्रबलता या निर्बलता के आधार पर विवाह की संभावना, सफलता या असफलता के बारे में हम जान सकते हैं। यदि विवाह भाव प्रबल है तो जीवन साथी का साथ मिलेगा, यह पक्का हो जाता है। फिर प्रश्न आता है कि साथी की दिशा कैसे निर्धारित करें। तो सबसे पहले विवाह भाव यानी सप्तम भाव में जो राशि है उसे देखा जाता है। इस भाव के स्वामी को भी देखते हैं। यदि भावेश प्रबल है, अच्छी स्थिति में है, तो इस राशि की दिशा के अनुसार जीवन साथी मिलने की आशंका ज़्यादा रहती। तत्पश्चात इस भाव में बैठे ग्रह पर भी नज़र डालते हैं। यदि इस भाव में बैठा ग्रह भाव के स्वामी से प्रबल है तो इस ग्रह की दिशा के अनुसार साथी की दिशा माननी चाहिए। यदि भावेश और सप्तम में बैठा ग्रह समान रूप से प्रभावशाली है तो दोनों के मध्य की दिशा जाननी चाहिए। यदि ग्रह कमजोर है मगर भाव का स्वामी प्रबल है तो भाव के स्वामी यानी भावेश की दिशा को ही साथी की दिशा माननी चाहिए। जैसे चंद्र की दिशा होती है वायव्य दिशा, बुध की होती है उत्तर दिशा दिशा, शुक्र की होती है आग्नेय दिशा, सूर्य की होती है पूर्व दिशा, मंगल की होती है दक्षिण दिशा और गुरु की होती है ईशान दिशा, शनि की होती है पश्चिम दिशा, राहु केतु की होती है नेतृत्व दिशा। उदाहरण के लिए हम जैसे जानते हैं, यदि सप्तम भाव में मेष राशि है तो राशि का स्वामी यानी भावेश मंगल हुआ। यदि मंगल स्व राशि का है यानी प्रबल है तो मंगल की दिशा यानी दक्षिण दिशा को ही साथी की दिशा माननी चाहिए। यदि मंगल कमजोर है, मंगल सप्तम में चंद्र है तो जो शुभ प्रभाव में है तो वायव्य दिशा को ही साथी की दिशा माननी चाहिए। यदि मंगल और चंद्र दोनों ही प्रबल हो तो इनके मध्य की दिशा को जान लेना चाहिए और इस प्रकार से उपरोक्त विधि से अब होने वाले जीवन साथी की दिशा का एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो I hope friends आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। सो उसके लिए thank you so much.